दोस्तों, हमारे देश में बहुत सी सरकारी सुविधाओं को aadhaar card से लिंक कर दिया गया है, जिसकी वजह से आधार अब सबसे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स में से एक बन चुका है। बट बहुत बार ऐसा होता है कि आप किसी दूसरी जगह पर शिफ्ट हो जाते हैं, पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स भी अपडेट कराने पड़ते हैं। बट अगर आपके पास valid address proof नहीं है तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कराने में बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। बट अब ऐसा नहीं होगा। अब अगर आपके पास नई जगह का valid address proof नहीं है तब भी आप आधार के लिए अपना रजिस्टर्ड एड्रेस बदल सकते हैं। दोस्तों, Unique Identification Authority of India यानी UIDAI ने अब एड्रेस बदलने के लिए address validation letter का यूज़ करने की परमिशन दे दी है। आज हम आपको यही बताएंगे कि अगर आपके पास valid address proof नहीं है तो आप कैसे अपना एड्रेस आधार में अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं विदिशा चौधरी Vyapar Munch में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ ही प्रेस कर दीजिए इस बेल आइकन को भी। दोस्तों, आधार पर नया एड्रेस अपडेट करने के लिए आपको address validation letter का प्रयोग करना होगा। इस लेटर में यूज़र के लिए कोई और एड्रेस वेरीफाई कर सकता है। आइए सबसे पहले जानते हैं कि क्या है ये address validation letter. दोस्तों, Aadhaar address validation letter वो लेटर है जो एड्रेस वेरीफायर के एड्रेस पर भेजा जाएगा और इसमें एक सीक्रेट कोड भेजा जाएगा वैलिडेशन के लिए, और इसके बाद एड्रेस वेरीफायर अपने एड्रेस को आपको यूज़ करने की कंसेंट देगा। जब एप्लीकेंट एड्रेस वेरिफिकेशन लेटर की रिक्वेस्ट रेज करेगा, उसके 30 दिनों के अंदर अंदर आपको aadhar validation letter मिल जाएगा। आइए अब जानते हैं कि एड्रेस वेरीफायर कौन होगा। दोस्तों, एड्रेस वेरीफायर कोई भी हो सकता है, आपका फैमिली मेम्बर, आपका रिलेटिव, आपका फ्रेंड, लैंडलॉर्ड या कोई भी ऐसा बंदा जो अपना एड्रेस आपको यूज़ करने की परमिशन दे रहा है as a address proof in your Aadhaar card. यहाँ एक बात ध्यान में रखिए कि आपका एड्रेस वेरीफायर वो ही बन सकता है जिसके आधार में वही सेम एड्रेस हो जिसे आप अपना एड्रेस बनाना चाहते हैं। यहाँ पर कुछ और बातें भी ध्यान देने की हैं, जैसे कि दोनों रेजिडेंट और एड्रेस लेंडर या वेरीफायर दोनों के ही मोबाइल नंबर दोनों के रेस्पेक्टिव आधार में रजिस्टर्ड होने चाहिए। ये रिक्वेस्ट दोनों को ही ऑथेंटिकेट करनी होगी OTP के द्वारा। एड्रेस लेंडर या एड्रेस वेरीफायर अपनी कंसेंट देने के लिए रेडी हो ताकि आपके आधार में उसका एड्रेस अपडेट हो पाए, या यूँ कहें कि उसके एड्रेस पर आपका आधार एड्रेस अपडेट हो जाए। अगर आपका एड्रेस वेरीफायर कंसेंट देना मिस कर जाता है एक स्टिपुलेटेड टाइम के अंदर अंदर, तो ये रिक्वेस्ट इनवैलिड हो जाएगी और तब आपको पूरा प्रोसेस दोबारा इनिशिएट करना होगा। आइए अब स्टेप बाय स्टेप जानते हैं कि कैसे आप एड्रेस वेरीफायर की मदद से अपना एड्रेस अपडेट कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको एड्रेस वेरिफिकेशन लेटर की रिक्वेस्ट रेज करने के लिए सबसे पहले UIDAI की वेबसाइट पर जाना होगा। ये लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप डायरेक्ट वहां से क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। वहां पर आपको request Aadhaar validation letter option select करना होगा, जो आधार अपडेशन सिलेक्शन में आपको मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल यानी SSUP खुल जाएगा। <clears throat> वहां पर आपको ये स्टेप्स फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आप अपने आधार नंबर के साथ लॉगिन करिए, उसके बाद वेरीफायर का आधार डालिए और सबमिट कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके वेरीफायर को एक SMS मिलेगा, जिसके अंदर एक लिंक होगा अपनी कंसेंट देने का इस अपडेट के लिए। वेरीफायर जब उस SMS पर क्लिक करेगा तो क्लिक करने के बाद उस लिंक पर क्लिक करने के बाद उसको एक अलग SMS receive होगा, जिसमें कि OTP होगा वेरिफिकेशन के लिए। जब वो OTP डाल के कैप्चा डाल के वेरीफाई करेंगे तो रेजिडेंट को एक SRN मिलेगा वाया SMS। जब रेजिडेंट को कंफर्मेशन मिल जाए वेरीफायर की, तो रेजिडेंट को SRN के साथ दोबारा लॉगिन करना होगा, प्रीव्यू एड्रेस चेक करना होगा। जब आपका जो प्रीव्यू एड्रेस आ रहा है, अगर आपको लगता है उसमें कुछ गड़बड़ है तो आप लोकल लैंग्वेज में तो एडिट कर सकते हैं, बट जो इंग्लिश वाली लैंग्वेज होगी वो आप एडिट नहीं कर पाएंगे। ये एड्रेस वही एड्रेस होगा जो आपके वेरीफायर के आधार में एड्रेस है। उसके बाद आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद address validation letter एक सीक्रेट कोड के साथ वेरीफायर के एड्रेस पर भेज दिया जाएगा वाया पोस्ट। इसके बाद जब आपको मिल जाए ये लेटर तो आपको SSUP पर दोबारा जाना है, प्रोसीड टू अपडेट एड्रेस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको update address via secret code, उस पर क्लिक कीजिए, enter secret code, secret code डाल दीजिए। उसके बाद एक बार फिर गो थ्रू कर लीजिए नए एड्रेस को और सबमिट कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपको अपडेट रिक्वेस्ट नंबर मिल जाएगा। अब जो आपका नया अपडेटेड आधार आएगा उसमें आपके एड्रेस के साथ केयर ऑफ में आपके एड्रेस वेरीफायर का नाम होगा और इस तरह से आप अपना एड्रेस अपडेट कर पाएंगे बिना किसी वैलिड address proof के। बट यहाँ आपको ये भी बता दें कि इस तरह आप केवल अपना एड्रेस ही चेंज कर सकते हैं। अगर आपको अपना मोबाइल नंबर, नेम या डेट ऑफ बर्थ जैसी डिटेल्स को एडिट करना है तो आपको अपने पास के आधार एनरोलमेंट सेंटर पर ही जाना होगा। वहीं जाकर आप अपनी ये डिटेल्स एडिट कर पाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। एंड हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.